New tech gadgets की हमेशा से एक कोशिश रही है कि आपको कुछ नई technology और कुछ नई inventions के बारे में बताया जाए। तो आज की इस वीडियो में भी हम हाजिर हो गए हैं कुछ ऐसे ही gadgets के साथ जिनकी technology अपने आप में काफी यूनिक रहती है। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Number 11, pangolin स्क्लॉस ड्रेस। जो हमारा दिमाग होता है वो काफ़ी सारी छोटी छोटी सेल्स से मिलकर बना होता है जिन्हें कि न्यूरॉन्स कहा जाता है। ये न्यूरॉन्स आपस में इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के माध्यम से कम्युनिकेट करते हैं। हालांकि ये कम्युनिकेशन कैसे होता है ये आज भी मिस्ट्री बना हुआ है, लेकिन इसे रिकॉर्ड करने के लिए इस तरीके के सिस्टम को डिजाइन किया गया है जो कि ना सिर्फ देखने में अच्छा लगता है बल्कि एक तरीके की ड्रेस भी होती है। दोस्तों इसमें कुछ स्मार्ट सेंसर्स को आपके हेड पे सेटअप कर दिया जाता है और साथ ही कुछ सेंसर को बॉडी पर भी लगा दिया जाता है और दिमाग से जैसे जैसे सिग्नल ट्रांसमिट होते हैं बॉडी के अदर पार्ट से, तो नीचे लगी लाइट्स भी एक पैटर्न में ग्लो करती है, जिससे कि ये चीज दिखने में काफी अच्छी लगती है और कहीं ना कहीं डेटा को रिकॉर्ड करती रहती है कि आपके दिमाग में कैसे कम्युनिकेशन हो रहा है। तो अपने आप की एक बहुत ही अलग सी technology है जिसके लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है। Number 10, DCL big drone. Drones का वैसे तो इस्तेमाल आजकल काफ़ी सारे कामों में किया जा रहा है, लेकिन बहुत जल्द आपको कुछ ऐसी टैक्सी ड्रोन्स भी देखने को मिल जाएंगे जिससे कि आप एक जगह से दूसरी जगह पर बड़ी ही आसानी से जा सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये ड्रोन कुछ ऐसा ही होता है जिसे कुछ इसी तर्ज पर बनाया गया है कि इसका इस्तेमाल करके लोग ट्रैवल भी कर सकते हैं। ये एक बेहद पावरफुल ड्रोन होता है जिसमें कि 12 प्रोपेलर्स लगे होते हैं, जिसकी वजह से लगभग ये 165 किलोग्राम तक का वजन आसानी से उठा सकता है। बात अगर इसकी टॉप स्पीड की करते हैं तो ये लगभग 140 किलोमीटर पर आवर की होती है, जो कि काफी ज्यादा है किसी भी ड्रोन को देखते हुए। इस ड्रोन को कंट्रोल करना भी बेहद आसान है क्योंकि इसमें रिमोट कंट्रोल के साथ साथ ऑन बोर्ड पायलट सपोर्ट भी मिल जाता है, जिससे कि कोई बैठकर भी इसे चला सकता है, नहीं तो इसे जमीन से ही रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल किया जा सकेगा। तो काफी फ्यूचरिस्टिक ड्रोन हो जाता है ये अपने फीचर्स को लेकर, जिसका इस्तेमाल आपको फ्यूचर में जरूर से देखने को मिलेगा। Number 9, top mix permeable. बहुत सारी जगहों पर आपने आरसीसी की बनी हुई रोड्स को देखा होगा। दरअसल ऐसी रोड्स की प्रॉब्लम ये होती है कि इसमें वाटर पासिंग की जगह नहीं होती है और ऐसे में अगर बरसात होती है और ड्रेनेज सिस्टम सही नहीं है तो जल भराव की समस्या ऐसी जगहों पर देखी जाती है। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसा कॉन्क्रीट मिक्सचर दिखाने वाला हूं जो कि अपने से वाटर को पास होने देता है, जिससे कि पानी भरने जैसी समस्या नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके का ऐसा कॉन्क्रीट मिक्सचर होता है जिसे कि ग्रेनाइट के छोटे छोटे पीसेस के साथ मिलाकर बनाया जाता है, जिसकी वजह से इसके बीचों बीच काफी सारे होल्स होते हैं और इससे पानी आसानी से पास हो सकता है। इस कंक्रीट मिक्सचर में वाटर वेंटिलेशन इतना बेहतरीन होता है कि इसमें अगर आप एक टैंकर भर के भी पानी डाल देते हैं तब भी इस पर कोई भी असर नहीं होने वाला। तो इस तरीके की कंक्रीट को वहां पर यूज किया जा सकता है जहां पर पानी अक्सर बहुत ज्यादा भर जाता है, या फिर इस तरीके की कंक्रीट का इस्तेमाल फ्यूचर में रोड्स वगैरह को भी बनाने में किया जा सकेगा, जिससे कि पानी भरने की समस्या से तो छुटकारा मिल ही जाएगा और साथ ही एक तरीके से वाटर कंजर्वेशन में भी ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। Number 8, paper thin solar cell.
बात अगर सोलर पैनल्स की करी जाए तो वो साइज में काफ़ी ज़्यादा बड़े और भारी भरकम होते हैं, जिनके इंस्टॉलेशन के लिए आपको एक प्रॉपर जगह की ज़रूरत होती है जहां पर आप बड़े बड़े पैनल्स को लगा पाएंगे। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको एक तरीके का ऐसा सोलर पैनल दिखाने वाला हूं जो कि साइज में इतना छोटा रहेगा जिसकी थिकनेस आप एक पेपर से कंपेयर कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए भी इंक बेस्ड मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि ट्रेडिशनल सोलर पैनल की तुलना में इसे काफ़ी तेजी के साथ बनाया जा सकता है और ये लगभग उससे 100 गुना ज़्यादा कन्वेंशनल होता है। और पावर जनरेशन में इसकी capacity normal traditional solar panel की तुलना में लगभग 18 गुना ज्यादा होती है, यानी कि साइज में छोटा होने के साथ ही साथ ये काफी बेहतरीन एनर्जी जनरेशन भी कर पाता है। तो इस तरीके की technology फ्यूचर में काफी वैल्यूबल इसलिए होने वाली है जिससे कि कम जगह में काफी ज्यादा सोलर पैनल्स को इंस्टॉल किया जा सकता है और ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जा सकता है। तो अपने आप में इसकी technology बहुत ही ज्यादा वैल्यूबल होने वाली है हमारे फ्यूचर को देखते हुए, और मुझे भी लगता है इसे दोस्तों एक लाइक तो मिलना चाहिए। Number 7, 2AS underground containers. जो नॉर्मल डस्टबिन हमारे सिटीज़ में रखे होते हैं, जब वो पूरी तरीके से फुल हो जाते हैं तो एक तरीके से वो ओवरफ्लो होना शुरू हो जाते हैं और आसपास आपको कूड़ा बिखरा हुआ दिखाई देता होगा। ये प्रॉब्लम काफी सारे शहरों में देखी जाती है क्योंकि डस्टबिन का साइज ऐसी जगहों पर काफी छोटा होता है। लेकिन अब मैं आपको एक तरीके का ऐसा कंटेनर दिखाने वाला हूँ जो कि अंडरग्राउंड होता है। जी हाँ दोस्तों, नॉर्मल बाहर से देखने में तो ये आपको एकदम छोटा सा बिन लगेगा, लेकिन इसमें अंडरग्राउंड एक काफी बड़ा स्टोरेज टैंक होता है जिसकी अच्छी खासी लोड कैपेसिटी भी होती है और लंबे समय तक आप इस बिन को इस्तेमाल कर पाएंगे। वहीं इसमें हाइड्रोलिक सिस्टम इनबिल्ट किए होते हैं, जिससे कि अगर ये भर जाता है तो पूरी तरीके से इस कंटेनर को बाहर निकालकर यहाँ पर नया कंटेनर इंस्टॉल किया जा सकता है। तो इस तरीके के कंटेनर को काफी सारी चीजों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। खासतौर पर इसका डस्टबिन अगर बनाया जाता है तो ये उन सिटीज के लिए काफी बेहतर रहेगा जहां पर बहुत सारा कूड़ा वगैरह जमा होता है। Number 6, parent system. Sunlight को आप काफ़ी जगहों पर इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप अपने घर में कुछ ऐसी लाइट्स इंस्टॉल करना चाहते हैं जिससे कि आपको नेचुरल लाइट आपके रूम के अंदर हमेशा मिलती रहे, तो इस तरीके के सेटअप को ट्राई करके देख सकते हैं। दरअसल ये एक तरीके के ऐसे रिफ्लेक्टर होते हैं जो कि कनेक्ट होते हैं ऑप्टिक फाइबर से, जिनकी मदद से आपके रूम तक नेचुरल सनलाइट को पहुंचाया जा सकता है। इन रिफ्लेक्टर्स की खास बात यह होती है कि ये सनफ्लावर की तरह सनलाइट को फॉलो करते हैं, जिससे कि आपको पूरे दिन मैक्सिमम लाइट मिलती रहेगी। इस तरीके के सिस्टम को इस्तेमाल करके आप अपने इलेक्ट्रिसिटी यूजेस को भी कम कर सकते हैं और कहीं ना कहीं ये पूरा सिस्टम पूरी तरीके से एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी होता है, जिससे कि आपके रूम के अंदर ही आपको नेचुरल सनलाइट मिलती रहेगी। Number 5, Kevin Scott monowheel bike. किसी भी स्पोर्ट्स बाइक को देखेंगे तो उनका डिजाइन आपस में काफी मिलता जुलता रहता है, क्योंकि उन्हें कुछ इस तरीके से एरोडायनेमिक शेप में बनाया जाता है जिससे कि उन्हें हाई स्पीड मिल सके। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसी बाइक दिखाने वाला हूं जो कि सिंगल व्हील ऑपरेटेड रहती है। जी दोस्तों, यहाँ पर आपको दो व्हील्स नहीं बल्कि एक सिंगल बड़ा व्हील देखने को मिल जाता है जो कि चेसी के चारों तरफ रहता है और सिंगल व्हील होने की वजह से इसमें हाई स्पीड को गेन करना काफी आसान हो जाता है, जिससे कि आप इससे अच्छे खासे स्पीड रिकॉर्ड भी बना सकते हैं। क्योंकि सिंगल व्हील होने की वजह से इसमें फ्रिक्शन लेवल काफी कम होता है, जिससे कि आप इसे आसानी से तेजी के साथ ऑपरेट कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इसका डिजाइन काफी एर्गोनॉमिक रहेगा, जिससे कि लंबे सफर पर भी इसे चलाने से कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो इसका डिजाइन नॉर्मल बाइक से काफी अलग होता है, जिसे पहले आपने हो सकता है कभी ना देखा हो। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नंबर 4, नामैक्स HUV। दोस्तों आजकल कूपे SUV का चलन काफी तेजी से बढ़ रहा है और आजकल लोग पेट्रोल और डीजल के अलावा भी कुछ ऐसे एनर्जी सोर्सेस की तलाश में हैं जिससे कि इको फ्रेंडली तरीके से वो अपनी कार को ड्राइव कर सके। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके की ऐसी ही SUV होती है जो कि कूपे फॉर्मेट में रहती है, जहां पर फ्यूल के रूप में हाइड्रोजन फ्यूल का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से इसे एक HUV भी कहा जाता है। इसका डिजाइन पैनिनफेरिना ने तैयार किया है, जिसे कि वो 2025 तक बहुत जल्द लोगों के लिए अवेलेबल भी कराने वाले हैं। इसमें 296 हार्स पावर की पावरफुल मोटर रहती है, जिससे कि केवल 6 सेकंड के अंदर आप इसे 0 से 100 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड गेन कर सकते हैं। वहीं इसकी टॉप स्पीड लगभग 200 किलोमीटर पर आवर की होती है, जो कि किसी भी SUV को देखते हुए काफी ज्यादा रहती है। इस कार के आपको अदर वेरिएंट्स भी देखने को मिल जाएंगे, जहां पर इसकी टॉप स्पीड 250 किलोमीटर पर आवर तक भी जाएगी, जो कि अपने आप में एक काफी कमाल की बात है। तो हाइड्रोजन पावर्ड फ्यूल को वाकई एक फ्यूचरिस्टिक फ्यूल कहा जाता है, जिससे कि आप एक इको फ्रेंडली तरीके से पावर जनरेट कर सकते हैं। तो कमेंट करके बताइएगा कि ये आपको HUV कैसी लगी है। Number 3, grain weevil. दोस्तों जो बड़े बड़े गोडाउन्स होते हैं जहां पर अनाज को खुला रखा जाता है, ऐसे में बड़े बड़े पहाड़ लग जाते हैं गेहूं या फिर किसी भी अनाज के। तो ऐसे में आपके लिए काम आता है ये रोबोट, जो कि उन्हें लेवलिंग करने का काम बड़ी ही आसानी से करता है। वैसे तो इस काम को करने के लिए फावड़े जैसे औजार की जरूरत होती है, जिसे कि मैनुअली ही करना पड़ता है, लेकिन रोबोट ये काम बड़ी ही आसानी से कर देता है, जिससे कि फूड को लेवल कर देता है, जिससे कि बड़े बड़े पहाड़ नहीं बन पाते हैं और स्टॉक्स को रखने में आसानी रहती है। तो रोबोट भले ही ये छोटा सा लग रहा है, लेकिन इसके यूजर्स काफी हैं, जो कि आपकी अच्छी खासी लेबर कॉस्ट बचा देता है। Number 2, paper thin solar cell. दोस्तों वैसे तो जो सेल्स यानी कि बैटरीज होती हैं वो साइज में काफी बड़ी और मोटी होती हैं, जिनका कॉम्पैक्ट फॉर्मेट आपको बहुत कम ही देखने को मिलता है। जैसे कि बात अगर मोबाइल फोन की बैटरी की करी जाए तो वो भी साइज में काफी बड़ी और मोटी रहती है। लेकिन दोस्तों आगे आने वाले फ्यूचर में आपको कुछ इस तरीके की बैटरीज भी देखने को मिलेंगी जिनकी थिकनेस लगभग एक पेपर के बराबर होगी। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके की ऐसी ही बैटरी होती है जिसे कि आप अपने मन चाहे शेप एंड साइज में एडजस्ट कर सकते हैं, जिसकी वजह से समय के साथ साथ कॉम्पैक्ट डिवाइसेस को बनाना मुमकिन हो पाएगा। इस तरीके की बैटरीज एक तरीके की प्रिंटेबल बैटरीज होती हैं, जिससे कि इसका प्रोडक्शन भी काफी तेजी से किया जा सकता है और बहुत सारी फोल्डिंग डिवाइस भी बनाई जा सकती हैं इस तरीके की बैटरीज के आने से। साइज में छोटे और थीन होने के साथ साथ ये फ्लेक्सिबल और फोल्डेबल भी होती हैं, जिससे कि आसानी से आप इसे मोड़ भी सकेंगे। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि क्या आपको आज से पहले इस तरीके की technology के बारे में पहले कभी पता था या नहीं।
Number 1, computer touch बीजी। अब मैं आपको जो गैजेट दिखाने वाला हूं वो फार्मर्स को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जब वो अपने खेतों में पानी लगाते हैं तो उन्हें बड़ी बड़ी ट्यूब्स का इस्तेमाल करना पड़ता है और वाटर फ्लो की सिचुएशन में ऐसी ट्यूब्स काफ़ी हैवी हो जाती हैं जिन्हें कि जनरली एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल भी रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर खेत थोड़े से बड़े हैं और आपको बीच बीच में भी सिंचाई करनी है तो वहां पर यह गैजेट हेल्पफुल रहेगा, जिससे कि आसानी से ट्यूब में होल कर कर आप बीच से भी पानी निकाल सकते हैं। यानी कि ट्यूब के एंड से तो पानी आएगा ही आएगा, साथ ही अगर आपको बीच में भी पानी चाहिए तो इस तरीके के गैजेट का इस्तेमाल करके आप ट्यूब में होल कर पाएंगे और जरूरत ना होने पर आप इन होल्स को फिर से क्लोज कर सकते हैं, जिससे कि आपकी ट्यूब एक नॉर्मल ट्यूब की तरह फिर से हो जाती है। ये गैजेट खासतौर पर फार्मर्स के लिए ही बनाया गया है, जिसकी technology तो सिंपल है लेकिन इसके यूजर्स काफी बड़े हैं। तो इस गैजेट के साथ साथ हमारे फार्मर्स के लिए एक लाइक तो बनता है इस वीडियो पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। वीडियो में दिखाए गए किसी भी गैजेट के बारे में अगर आप और भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं या फिर उसे खरीदना चाहते हैं तो उनके Links आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिए new tech gadgets.